Hi friends, welcome to my channel. तो फ्रेंड्स, आज बोगनवेलिया के बारे में बात करेंगे। बोगनवेलिया की कैसे केयर करें, हर सीज़न में इसे कौन सी खाद दें अच्छे फ्लावरिंग के लिए, और कुछ हम हमारा अनुभव आपसे शेयर करेंगे फ्रेंड्स कि हम कैसे इनकी देखभाल करते और क्या-क्या अनुभव इनके साथ हमें आया है। तो जो भी आज कहेंगे वो हमारा ही अनुभव है। हो सकता है कि सबके अनुभव अलग-अलग होते हैं। तो विंटर में इसके साथ क्या गलती ना करें, अगर आप कुछ फ्रेंड्स करते होंगे तो पहले आप आपके प्लांट को, बोगनवेलिया प्लांट को जान लीजिए, उसके बाद ही इसके साथ विंटर में जो गलती अगर कोई करता होगा तो वो ना करे। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले शेयर करेंगे, ये वैसे साल भर फ्लावरिंग करता है, बारिश में भी अच्छे से फ्लावरिंग करता है, समर में भी अच्छे से फ्लावरिंग करता है और विंटर में भी अच्छे से फ्लावरिंग करता है हमारे यहाँ। तो बस फ्लावर जाने के बाद 15-20 दिन का समय ये लेता है, ज़्यादा रेस्ट नहीं लेता है। अच्छे से 15-20 दिन के बाद पूरे फ्लावर ख़त्म होने के बाद खाद दे दिया जाए तो फिर से ये फ्लावरिंग पे आता है। बोगनवेलिया एक ऐसा प्लांट है, इसमें बहुत सारे फ्लावर्स के कलर्स आते हैं, बहुत सारी वैरायटी आती है, बहुत कम केयर में ये प्लांट चलता है। और ये प्लांट हो सकता है सभी के गार्डन में होगा क्योंकि ये हमारे गार्डन की शोभा बढ़ाता है। जब भी इसके फ्लावर खिलते हैं तो चार चांद ये लगा देता है और जब फ्लावरिंग इसकी होती है तो बहुत दिनों तक इसके फ्लावर टिके रहते हैं। सीज़न के अनुसार एक महीना भी अच्छा सीज़न, ठंडा सीज़न हो तो एक महीना, डेढ़ महीना इसके फ्लावर्स रहते हैं। तो बहुत अच्छा ये फ्लावरिंग प्लांट होता है। ये छोटे पॉट में भी अच्छा चलता है और बड़े पॉट में भी अच्छा चलता है, ज़मीन में भी अच्छे से चलता है। इसकी ड्रॉप वैरायटी भी बहुत अच्छी छोटे-छोटे पॉट में चलती है। बहुत सारे हाइब्रिड देसी वैरायटी के प्लांट नर्सरी में आसानी से मिल जाता है। प्लांट देख के इसकी प्राइस होती है सौ, डेढ़ सौ, दो सौ, तीन सौ ऐसे इसके प्राइस होते हैं। तो कटिंग से भी ये आसानी से प्लांट लग जाता है। बारिश में भी अच्छे से इसकी कटिंग लग जाती है, विंटर में भी लगती है क्योंकि हम लगाते हैं इसलिए हम आपको बता रहे हैं। विंटर के सीज़न में भी अच्छे से इसकी कटिंग लगा सकते हो। जब भी इसकी हार्ड प्रूनिंग कटाई छटाई करें तो उसकी कटिंग लगा दीजिए। चार पाँच कटिंग लगा देंगे तो दो तीन कटिंग तो उसमें से लग ही जाती है। ऐसा ये बोगनवेलिया का बहुत ही कम केयर में चलने वाला और आसानी से ग्रो होने वाला प्लांट है।
सनलाइट की रिक्वायरमेंट बहुत ज़्यादा इसकी होती है। अगर अच्छे से फ्लावरिंग चाहते हो तो सुबह से शाम तक पूरे दिन की सनलाइट मिले, ऐसे जगह इसे रखना चाहिए। तो बहुत अच्छे से ये ग्रो करता है, अच्छे से फ्लावरिंग भी करता है। और चलिए हम आपको बता देते हैं कि हमारा अनुभव क्या है। बहुत सारे हमारे फ्रेंड्स से सुना है और बहुत सारे वीडियो भी देखे हैं हमने कि बोला जाता है कि इसे अगर फ्लावर नहीं आते हैं तो आठ दिन, पंद्रह दिन यानी महीनों तक इसे पानी ना दे तो ये अच्छे से फ्लावरिंग करेगा, क्योंकि पानी ना देने के बाद, नहीं देने के बाद ये शौक में चला जाता है। शौक में जाता है तो ये फ्लावरिंग के लिए रेडी होता है, ये फ्लावरिंग करता है। हो सकता है उनका अनुभव ये होगा, लेकिन हमारा अनुभव आपसे अभी बताते हैं फ्रेंड्स। देखिए, हम हर दूसरे दिन विंटर में पानी देते हैं और समर में तो डेली ही पानी देते हैं। अभी पंद्रह सालों से हमारे पास बोगनवेलिया प्लांट है, पंद्रह सालों से इनकी केयर कर रहे हैं और हमने देखा कि करके देखा था कि हमारे फ्रेंड्स ने या वीडियो में कुछ सुना था तो फ्लावरिंग नहीं होती है तो ऐसा करो। बस एक बार हमने आठ दिन इसे पानी नहीं दिया था, उसकी तो पत्तियाँ पूरी झड़ गई थी, फ्लावरिंग भी नहीं कर रहा था, बस मरने लायक प्लांट हो गया था। इतना मरे जैसा ये प्लांट हो गया था कि ऐसा लगा कि और दो चार दिन इसे पानी नहीं देंगे तो ये प्लांट हमारा ख़त्म हो ही जाएगा। तब से हमने सोचा कि नहीं, हमारा ही तरीका अपनाएंगे हमें, क्योंकि साल भर तो हमारा प्लांट फ्लावरिंग करता है तो हमारा ही तरीका अच्छा है। तो हर दूसरे दिन हम बोगनवेलिया प्लांट को पानी देते हैं। अगर आपका बोगनवेलिया का प्लांट फ्लावरिंग नहीं करता है तो सबसे पहले आप मिट्टी को चेक करिए, उसकी मिट्टी में अच्छे से पोषक तत्व है या नहीं है, तो क्यों आपका प्लांट फ्लावरिंग नहीं कर रहा है। सबसे पहले मिट्टी को चेक करिए। कभी-कभी रूट बॉन्ड हो जाता है तो पोषक तत्व अच्छे से मिट्टी से प्लांट को नहीं मिलता है, इसलिए भी प्लांट फ्लावरिंग नहीं करता है। तो सबसे पहले आप मिट्टी को चेक, चेक करिए, उसके बाद आपका प्लांट बहुत ज़्यादा रूट बॉन्ड तो नहीं हुआ है। वैसे इसे रूट बॉन्ड होना बहुत पसंद है, ज़्यादा रिपोर्टिंग नहीं पसंद है, लेकिन हद से ज़्यादा भी हम बहुत सालों तक रिपोर्ट नहीं करते हैं तो उसके रूट्स बहुत ज़्यादा फैल जाते हैं, उसे अच्छे से पोषक तत्व नहीं मिलते हैं। ये सबसे बड़ा कारण होता है प्लांट पे फ्लावर नहीं आने का। तो सबसे पहले मिट्टी में अच्छे से खाद डालिए, प्लांट को अच्छे से पोषक तत्व मिले, ये बात का ख्याल रखें। और दूसरी बात यह है कि जब भी हम पानी देते हैं तो पानी आप इतना दें कि रूट्स तक पानी पहुँचे। बहुत ज़्यादा भर भर के इतना पानी देते हैं, इतना पानी देते हैं कि ड्रेनेज होल से बहुत ज़्यादा पानी बाहर निकलता है। प्लांट की सेवा करते करते, इनकी देखभाल करते करते हैं, हमें इतना अंदाज़ा तो हो ही जाता है हमारे प्लांट की साइज़ कितनी है और कितना बड़ा पॉट है और उसको पानी की कितनी ज़रूरत है। बस इतना पानी दीजिए कि हल्का सा ड्रेनेज होल के बाहर निकले और आपको पता चले कि आपका प्लांट आने आपके प्लांट के ड्रेनेज होल तक या उसके रूट्स तक पानी पहुँच गया है। इस तरह से पानी देते वक्त अंदाज़ा आपको हो ही जाता है कि रूट्स तक पानी पहुँचा या ना पहुँचा, नहीं पहुँचा। तो ऐसा आप करेंगे तो पानी भी आपका वेस्ट नहीं जाएगा और जो भी मिट्टी में पोषक तत्व होते हैं, हम खाद डालते हैं, पानी के बहाव से वो बाहर नहीं निकलेंगे और मिट्टी हमारी बहुत अच्छे से वर्क करेंगी और प्लांट को उसमें से खाना मिलते रहेगा। तो चलिए नेक्स्ट पॉइंट है कि समर में बहुत अच्छे से तो ये फ्लावरिंग करता है, इसको फ्लावरिंग के लिए अच्छी धूप चाहिए, बहुत ज़्यादा धूप चाहिए, ये भी बात सही है। लेकिन विंटर में ये डॉर्मेंसी में जाता है, फ्लावरिंग नहीं करता है। कुछ हमारे फ्रेंड्स का अनुभव है, वो उनका अनुभव सही भी होगा, लेकिन वही हम बोलेंगे कि आपके प्लांट और आपके यहाँ के वातावरण को आप समझिए। पहले आप चेक करिए विंटर में आपका बोगनवेलिया का प्लांट अच्छे से फ्लावरिंग करता है नहीं करता है, तो उसके हिसाब से आप उसकी कटाई छटाई करें। बहुत सारे फ्रेंड्स हमारे होते हैं कि अभी विंटर सीज़न के लिए बहुत ज़्यादा पॉट की ज़रूरत होती है, जगह की भी बहुत ज़रूरत होती है, तो जो डॉर्मेंसी में प्लांट हमारे जाते हैं तो इधर उधर उठा के कम सनलाइट में उन्हें रख देते हैं या इस तरह से उन्हें छोड़ देते हैं, उनकी केयर नहीं करते हैं कि बस इनका डॉर्मेंसी पीरियड आया है, दो चार महीने के लिए इन्हें सुला देते हैं। तो ऐसा मत करिए फ्रेंड्स, क्योंकि विंटर के साथ साथ बोगनवेलिया भी बहुत, विंटर फ्लावरिंग के साथ साथ बोगनवेलिया के भी फ्लावर्स बहुत सुंदर लगते हैं और अच्छे से फ्लावरिंग करते हैं। तो एक बार आप विंटर में अनुभव लेके देखिए कि अच्छे से इसकी केयर, खाद वगैरह दे के विंटर में भी आपका बोगनवेलिया प्लांट अच्छे से फ्लावरिंग करेगा। एक बार करके देखिए, उसके बाद अगर आपको लगता है कि विंटर में ये फ्लावरिंग नहीं करता है, फिर आप आपके तरीके से इसकी सेवा कर सकते हो, देखभाल कर सकते हो। तो हमारे यहाँ विंटर में अच्छे से बोगनवेलिया फ्लावरिंग करता है। अभी तो बहुत अच्छे से फिर फ्लावरिंग करेंगे, फ्लावर से फ्लावर्स बोगनवेलिया पे आएंगे। तो ये भी हमारा अनुभव था फ्रेंड्स। हो सकता है आपके गार्डन में भी विंटर में कुछ हमारे फ्रेंड्स होंगे, उनके गार्डन में बोगनवेलिया अच्छे से फ्लावरिंग करता होगा विंटर में, और कुछ फ्रेंड्स होंगे उनके आ, उन्हें कुछ अनुभव नहीं होगा, जो बिगनर्स रहते हैं उन्हें नहीं पता होता है, तो इधर उधर की बातें सुन के फिर वो भी वैसा ही करते हैं। तो पहले आप आपके प्लांट के बारे में जानिए, आपके यहाँ का वातावरण जानिए, आपके यहाँ का टेम्परेचर जानिए, वो हिसाब से फिर आप आपके प्लांट को विंटर में सुला दीजिए।
चलिए अभी हम बताते हैं कि हम कौन कौन सी खाद ये प्लांट को देते हैं। देखिए, अभी विंटर में तो हम सरसों के खली का लिक्विड हर महीने एक बार ज़रूर देते हैं। जैसे अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, जनवरी, फरवरी तक हर महीने हम सरसों के खली का लिक्विड देते हैं। सरसों के खली का लिक्विड बहुत अच्छा होता है। ठंड के दिनों में सरसों के खली का लिक्विड खाद बहुत अच्छा होता है प्लांट के लिए, तो बहुत अच्छे से ये ठंडी में भी फ्लावरिंग करता है। और बाकी के दिनों में चाय पत्ती की खाद, उसका लिक्विड, वर्मी कंपोस्ट या गोबर के खाद, ऐसे बदल बदल के जो भी हमारे पास उपलब्ध होते हैं, किचन वेस्ट है और पत्तियों की खाद है, ऐसे बदल बदल के हम हर महीने पूरा ऑर्गेनिक खाद ही मिट्टी में डालते हैं। उसके वजह से हमारे प्लांट बहुत ही स्वस्थ और हेल्दी रहते हैं, क्योंकि हम केमिकल खाद का यूज़ नहीं करते हैं तो हमारे प्लांट हर सीज़न में अच्छे रहते हैं, हेल्दी रहते हैं और फ्लावरिंग भी करते हैं। तो इस तरह से फ्रेंड्स ये हमारा अनुभव था। और इसमें कोई कीड़ों का अटैक तो हमने आज तक नहीं देखा है, कुछ भी ऐसा इसमें प्रॉब्लम हो ऐसा कुछ भी देखने में नहीं आया है। नीम ऑयल का स्प्रे आप हर पंद्रह दिन में करते रहें। वैसे इस पे नीम ऑयल का स्प्रे नहीं किया, नॉर्मल पानी का भी शॉवर आप करेंगे तो बहुत ही अच्छे से आपका प्लांट फ्रेश लगेगा। और कीड़ों का अटैक तो हमने नहीं देखा है, लेकिन हम हमारे गार्डन में नीम ऑयल का स्प्रे करते हैं तो कभी-कभी इसके ऊपर भी कर देते हैं, लेकिन ज़्यादातर जब भी हम पानी देते हैं दूसरे दिन तो पानी का शॉवर हम ज़रूर करते हैं। मिट्टी जो पत्तियों पे बैठती है, धूल मिट्टी जो पत्तियों पे बैठती है वो निकल जाती है और कुछ कीड़े वगैरह उसमें लगते भी होंगे तो पानी के अच्छे से फोर्स से शॉवर से निकल जाते हैं। तो इसलिए हमेशा हमारे प्लांट स्वस्थ रहते हैं। हमारा एक अच्छा तरीका है कि जब भी हम पानी देते हैं तो प्लांट को नहलाते हैं, जो परमानेंट प्लांट, हार्डी प्लांट होते हैं, अच्छे से प्लांट को नहला दीजिए तो कीड़ों का अटैक भी बहुत कम होगा। तो इस तरह से हम हमारे प्लांट की देखभाल करते हैं। तो ठीक है फ्रेंड्स, ओके बाय, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।